प्यारे बच्चों तो हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी पुस्तक का बारहवां अध्याय कंचा। कंचा होता है मार्बल, जिसके साथ अक्सर ही बच्चे खेलना पसंद करते हैं। ये जो कहानी है, एक छोटे से बच्ची अप्पू की कहानी है, जो कि जागते हुए भी सपनों में खोया रहता है। तो आइए आज हम पढ़ते हैं आपकी पुस्तक का अध्याय कंचा। अप्पू कंधे पर बस्ता लटकाए विद्यालय जा रहा था। बस्ते पे रखे स्लेट और पेंसिल के टकराने से आवाज़ हो रही थी, लेकिन अप्पू का ध्यान उस पर नहीं है। वह तो कौए और सियार की कहानी में उलझा हुआ है। सियार की तारीफ़ पर कौवा गाने के लिए चोंच खोलता है तो रोटी का टुकड़ा उसकी चोंच से गिर जाता है। कौए की बेवकूफ़ी पर अम्मू ज़ोर से हंस पड़ता है। चलते चलते वह एक दुकान के सामने पहुँचता है। वहाँ अलमारी में कांच के बड़े बड़े जार में चॉकलेट बिस्कुट रखे थे। अप्पू उन पर ध्यान नहीं देता क्योंकि उसके पिता अक्सर ही उसे ये चीज़ें लाकर देते हैं। उसका ध्यान तो उस जार पर अटक जाता है जिसमें कंचे रखे थे। हरी लकीरों वाले बढ़िया सफ़ेद गोल कंचे, बड़े आंवले जैसे अप्पू को बहुत खूबसूरत लगते हैं। वह कंचों की दुनिया में खो जाता है। उसे लगता है जैसे जार आसमान से भी बड़ा हो गया। वह उसके अंदर चला गया। वहाँ कोई दूसरा ना था, फिर भी उसे बहुत मज़ा आ रहा था क्योंकि छोटी बहन की मृत्यु के बाद उसे अकेले ही खेलने की आदत हो गई थी। जार के अंदर से कंचे बिखेर कर वह मज़े से खेल रहा। तभी दुकानदार ने उसे डांट लगाते हुए कहा, जार को ही नीचे गिरा देगा क्या? अप्पू की निंद्रा भंग हो गई। वह चौंक उठा। दुकानदार ने उससे पूछा कि क्या उसे कंचे चाहिए, तो अप्पू ने ना में सिर हिला दिया। उसी समय स्कूल की घंटी बजने की आवाज़ आई। अप्पू बस्ता थामे दौड़ पड़ा। देर से पहुँचने वाले पीछे बैठते थे, इसलिए आज अप्पू को भी पीछे बैठना पड़ा। वहाँ बैठे बैठकर वह देखने लगा कि कौन कहाँ बैठा है। सभी जगह पर थे। रोज समय पर आने वाला रमन अगली बेंच पर था और तीसरे बेंच के आखिर में मलिका के बाद अप्पू बैठा बैठी थी बैठा था, माफ़ कीजिएगा। अप्पू को जॉर्ज दिखाई नहीं दिया। वह जॉर्ज को ढूंढ रहा था क्योंकि सभी लड़कों में वही सबसे अच्छा कंचे का खिलाड़ी था। अप्पू को याद आया, रामन ने उसे बताया था कि जॉर्ज को बुखार है। अप्पू का ध्यान कक्षा में नहीं था। मास्टर जी ने आते ही हड़बड़ी में उसने पुस्तक खोली। मास्टर जी रेलगाड़ी का पाठ पढ़ा रहे थे और बच्चों को बता रहे थे कि रेलगाड़ी भाप की गाड़ी से रेलगाड़ी को भाप की गाड़ी भी कहते हैं, क्योंकि भाप की शक्ति से ही रेलगाड़ी चलती है। किंतु अप्पू का ध्यान बिल्कुल भी पढ़ाई की ओर नहीं था। उसका ध्यान तो कंचों पर लगा हुआ था। वह सोच रहा था कि जॉर्ज ठीक होकर आएगा तो वह कंचे के बारे में उसे बताएगा, कंचे खरीदेंगे और दोनों खूब खेलेंगे। अप्पू ने देखा कि माफ़ कीजिएगा, मास्टर जी ने देखा कि अप्पू का ध्यान पढ़ाई में नहीं है तो उन्होंने गुस्से से पूछा कि हम बताओ मैं क्या पढ़ा रहा था? तो अप्पू ने आगे से बोला, कंचा, क्योंकि उसके दिमाग में तो कंचा चल रहा था। तो मास्टर जी ने उसे सजा के तौर पर बेंच पे खड़ा कर दिया। लेकिन बेंच पर खड़ा होने के बाद भी अप्पू को कंचों की ही सूझ रही थी। इतने में वहाँ आ गए स्कूल के चपड़ासी, जिन्होंने बच्चों को फ़ीस जमा करवाने का आदेश दिया। अप्पू को लगा कि अब मैं पैसे जमा करवाने की चाहत से नीचे तो उतर पाऊँगा, लेकिन मास्टर जी ने जब उसे नहीं उतरने दिया तो वह रोने लगा। तो बहुत समझाने के बाद, निर्देश देने के बाद मास्टर जी ने उसको भेज दिया। किंतु अब अप्पू के मन में आ गया कि वो ये पैसे फ़ीस के लिए ना जमा करवाकर इसके कंचे खरीदेगा। तो वो क्या करता है, वो फ़ीस नहीं जमा कराता और पैसे अपने पास रख देता है और स्कूल की छुट्टी होने के बाद जब वो दुकान में वापस पहुँचता है तो दुकानदार जब पूछता है तो वह बोल देता है कि उसने कंचे लेने हैं। उसके पास डेढ़ रुपये होता है और वो डेढ़ जब दुकान वाले को देता है तो दुकानदार आश्चर्यचकित रह जाता है। लेकिन वह बाद में सोचता है कि सभी बच्चों ने मिलाकर पैसे जमा करके कंचे खरीदने होंगे तो वह उसे कंचे दे देता है। अप्पू कंचे ले जाकर रास्ते में जा रहा होता है कि उसकी चाहत होती है कि रास्ते में वो कंचे की पोटली खोलकर देखे। जब वह पोटली खोलकर देखता है तो उसके सारे कंचे बिखर जाते हैं। तो उसकी आयु छोटी होने की वजह से हथेलियाँ छोटी होती हैं तो कंचे हथेलियों में नहीं भर पाते तो वो क्या करता है, बैग के सारी चीज़ें बाहर निकाल कर उसमें कंचे डाल देता है। तभी पीछे से गाड़ी आ जाती है जो गुस्से में ड्राइवर हॉर्न बजाता है। तो अप्पू को ऐसा प्रतीत होता है कि डॉक्टर ड्राइवर को ये मेरे कंचे पसंद हैं। तो वो हथेली में कंचे रख कर ड्राइवर से पूछता है, क्या ये अच्छे हैं? तो उसके इस बचपने को देखकर ड्राइवर हंस पड़ता है और हाँ में सर हिला देता है। अप्पू ये कंचे उठा अब घर पहुँचता है तो उसकी माँ उसके हाथ में इतना सामान पकड़ा देकर हैरान रह जाती है और पूछती है कि तुम्हारे बैग में इतना सामान बाहर कैसे? तब वह बताता है कि उसने बैग में कंचे डाले हुए हैं। तो माँ के पूछने पर वो बताता है कि उसने फ़ीस ना जमा करवाकर उन पैसों के कंचे खरीद लिए। तो माँ की आँखें भर आती हैं और बोलती है कि तुम किसके साथ खेलोगे, क्योंकि तुम्हारी बहन तो मर चुकी है और उसे अपनी खोई हुई बेटी की याद सताने लगती है। तो अप्पू को ऐसा लगता है कि जैसे उसको, उसकी माँ को उसके कंचे पसंद नहीं है। तो वो अपनी माँ से पूछता है कि माँ, क्या ये कंचे अच्छे नहीं हैं? तो माँ हंसकर कहती है, नहीं बेटा, ये कंचे बहुत अच्छे हैं। और अब वो सब खुश दिखाई देते हैं। धन्यवाद।